Hi guys, welcome back to my channel. आज मैं इस वीडियो में आप लोगों से पूछे जाने वाले कुछ सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का आंसर यहाँ पे देने वाला हूँ और यहाँ पे फ्लाइट रिलेटेड एक अपडेट भी आ रहा है, वो भी मैं इसी वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर भी करने वाला हूँ। तो काइंडली वीडियो का अंत तक बने रहे, हो सकता है आप लोगों का मन में जो डाउट है उसका आंसर भी आप लोग को इसी वीडियो से मिल जाए। तो वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक जरूर करते हुए जाइए और ऐसे ही अपडेट qatar के बारे में डेली पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलो। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन मुझे पूछा जा रहा है कि अभी इंडिया टू qatar आने के लिए नया क्या रूल है। तो मैं यहाँ पे आप लोगों को बताना चाहूंगा कि रूल अभी तक सेम है। अगर आप लोग qatar एमओपीएच अप्रूव वैक्सीन से वैक्सीनेटेड है तो यहाँ पे आप लोग विजिट वीजा या तो फिर ऑन अराइवल वीजा में आ सकते हैं, अदरवाइज नहीं आ सकते। और वर्क वीजा वाले लोगों के लिए यहाँ पे वैक्सीनेशन मैंडेटरी नहीं है। यहाँ पे अगर आप लोग वैक्सीनेटेड होते हैं तो दो दिन का होटल या तो फिर मैकेनिक्स क्वारंटाइन, अदरवाइज आप लोग को यहाँ पे सात दिन का होटल या तो फिर मैकेनिक्स क्वारंटाइन करना पड़ेगा। और यहाँ पे सेवेंटी टू आवर्स का अंदर आप लोग को आरटीपीसीआर नेगेटिव टेस्ट सर्टिफिकेट यहाँ पे लेना पड़ेगा। और यहाँ पे आप लोग को एतरास ऐप में प्री रजिस्ट्रेशन भी यहाँ पे करना पड़ेगा, जो कि एटलीस्ट आप लोग का फ्लाइट लैंडिंग टाइम से फोर्टी एट आवर्स का पहले और सेवेंटी टू आवर्स का अंदर के यहाँ पे होना चाहिए। ओके, और यहाँ पे मैं आप लोग को ये भी बताना चाहूंगा कि जितने सारे लोग आईडी होल्डर है उन लोगों के लिए एतरास में प्री रजिस्ट्रेशन करना यहाँ पे मैंडेटरी नहीं है। ओके, यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है मुझे सबीर अंसारी जी ने ये पूछा है कि क्या सर यहाँ पे क्वारंटाइन में मोबाइल दिया जाता है, इसके लिए क्या कंपनी को अलग से पैसा पे करना पड़ता है। तो यहाँ पे मैं आप लोग को बताना चाहूंगा कि यहाँ पे दो दिन का क्वारंटाइन के ऊपर कोई भी मोबाइल यहाँ पे आप लोग को नहीं मिलेगा, मगर अगर आप लोग यहाँ पे सात दिन का यहाँ पे क्वारंटाइन करने आते हैं तो यहाँ पे आप लोग को मोबाइल दिया जाएगा। और इसका जो प्राइस है ये आप लोग का होटल क्वारंटाइन पैकेज में ही इंक्लूड रहता है, इसके लिए आप लोग को अलग से पैसा भरने का जरूरत नहीं है। आप लोग को यहाँ पे टोटली फोन एंड सिम यहाँ पे फ्री में दिया जाता है। ओके, अभी नेक्स्ट क्वेश्चन मुझे जानवी गुप्ता ने किया है कि सर अभी दिसंबर में क्यूवीसी का अपॉइंटमेंट नहीं मिल रहा है, वाई इट्स हैपनिंग। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि दिसंबर में क्या अभी जनवरी में भी क्यूवीसी का अपॉइंटमेंट मिलना मुश्किल है, क्योंकि बहुत सारे लोगों का रिक्वायरमेंट qatar में है और बहुत सारे लोगों का वर्क वीजा भी अभी लग रहा है और जितने सारे लोगों का वर्क वीजा लग रहा है उन सारे लोगों का मेडिकल क्यूवीसी में ही होता है और इसके लिए आप लोग को स्लॉट अभी नहीं मिला शायद। अभी अगर आप लोग बुक करना चाहते हैं तो आप लोग को एक दो महीने के बाद से आप लोग को अपॉइंटमेंट मिलेगा, तो आप लोग जल्द से जल्द बुक कीजिए ताकि आप लोग को एक दो महीना बाद ही यहाँ पे मिल जाए। जितना देर अभी आप लोग अपॉइंटमेंट लेने में लगाएंगे तो आप लोग का डेट भी उतना ही ज्यादा पीछे मिलेगा। ओके, और एक बात मैं आप लोग को और भी बताना चाहता हूँ कि अगर आप लोग का डेट बाद में भी मिलता है तो आप लोग चाहे तो टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज अपना पॉकेट से देके आज बोले तो आज को ही क्यूवीसी का कोई भी सेंटर में जाकर आप लोग अपना मेडिकल यहाँ पे करवा सकते हैं। ओके, यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन ने मुझे राजेंद्र सिंह जी ने पूछा है क्या सर क्यूवीसी में इमिग्रेशन होता है। तो यहाँ पे मैं बताना चाहूंगा कि जी नहीं, क्यूवीसी में ओनली आप लोग का बायोमेट्रिक टेस्ट और मेडिकल टेस्ट यहाँ पे किया जाता है और ज्यादा से ज्यादा यहाँ पे आप लोगों को क्यूवीसी सेंटर से वोडाफोन का सिम दिया जाता है और यहाँ पे कुछ नहीं होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन मुझे फरहान सिद्दीकी जी ने यहाँ पे पूछा है कि सर यहाँ पे अभी qatar में वैक्सीन कहाँ पे मिल रहा है और इसके लिए क्या अभी qatar में पैसा देना पड़ रहा है। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा वैक्सीनेशन सेंटर आप लोग को यहाँ पे मैसेज करके यहाँ पे बता दिया जाएगा कि कौन सा वैक्सीनेशन सेंटर में आप लोगों को जाना पड़ेगा। इसके लिए आप लोग को पहले यहाँ पे रजिस्टर करना पड़ेगा। अगर आप लोग बूस्टर डोज के लिए रजिस्टर करना चाहते हैं तो उसके लिए भी मैं यहाँ पे वीडियो बनाया हूँ कि कैसे आप लोग को बूस्टर डोज के लिए रजिस्टर करना पड़ेगा। और अगर आप लोग फर्स्ट टाइम यहाँ पे डोज लेने के लिए, वैक्सीन डोज लेने के लिए यहाँ पे रजिस्टर करना चाहते हैं तो भी यहाँ पे मेरा वीडियो है कि एमओपीएच में आप लोग कैसे यहाँ पे फर्स्ट टाइम वैक्सीन के लिए यहाँ पे रजिस्टर करेंगे।
और उसके बाद आप लोग का पास फोन या तो फिर मैसेज आएगा जहाँ पे आप लोग को बताया जाएगा कि कौन सा सेंटर में कब आप लोग को कितना बजे जाके वहाँ पे वैक्सीन लेना है। और यहाँ पे वैक्सीन लेने के लिए आप लोगों से एक पैसा भी यहाँ पे नहीं लिया जाएगा। qatar में टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट सबको वैक्सीन दिया जा रहा है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन मुझे शेख हमीदुल रहमान जी ने यहाँ पे पूछा है कि क्या भैया अभी qatar में पार्ट टाइम जॉब करना पॉसिबल है? तो यहाँ पे मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा पार्ट टाइम जॉब के लिए यहाँ पे qatar मिनिस्ट्री में बात चल रहा था, मगर वो सिर्फ यहाँ पे जितने सारे लेडीज है या तो फिर जितने सारे कतरी नेशनल्स है उन सारे लोगों के लिए यहाँ पे पार्ट टाइम जॉब का बात चल रहा था। उन लोग चाहे तो अपना वर्किंग टाइम है आठ घंटा, उसको भी वो लोग कम करके वहीं पे काम कर सकते हैं। मगर हम लोगों के लिए नॉर्मल जित बाहर का देश से आते हैं यहाँ पे काम करने के लिए, उन लोगों के लिए अभी तक ये फैसिलिटी नहीं दिया गया है कि आप लोग एक कंपनी में अगर काम करते हैं तो आप लोग दूसरा कहीं पे काम नहीं कर सकते हैं। मगर हाँ, अगर आप लोग फ्री वीज़ा में मतलब आज़ाद वीज़ा में अगर आप लोग qatar में काम करते हैं तो उसका बात अलग है, उसमें आप लोग कहीं पे भी कभी भी काम कर सकते हैं। मगर आप लोग अगर कंपनी का वीज़ा में यहाँ पे काम करते हैं तो अभी तक यह फैसिलिटी qatar में उपलब्ध नहीं है। ओके, अभी नेक्स्ट जो सबसे बड़ा अपडेट आ रहा है वो इंडियन डीजीसीए की तरफ से आ रहा है। जैसे कि आप लोगों को पता है कि मार्च 2020 से यहाँ पे रेगुलर इंटरनेशनल फ्लाइट इंडिया से यहाँ पे बैन कर दिया गया है, मतलब सस्पेंड कर दिया गया है, जो कि थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर 2021 तक यहाँ पे सस्पेंड किया गया था। इसका डेट को फिर से अभी एक्सटेंड करके थर्टी फर्स्ट ऑफ जनवरी तक यहाँ पे कर दिया गया है। मगर यहाँ पे आप लोगों को डरने का जरूरत नहीं है। अगर आप लोग के पास वैलिड वीज़ा है, अगर आप लोग qatar में आना चाहते हैं family visit visa, on arrival visa या तो फिर वर्क वीज़ा, किसी भी वीज़ा में अगर आप लोग qatar में आना चाहते हैं तो जितने सारे फ्लाइट यहाँ पे एयर बबल एग्रीमेंट के तहत अभी Qatar to India and India to Qatar अभी ऑपरेट किया जा रहा है, उन सारे फ्लाइट के द्वारा आप लोग अभी qatar में आ सकते हैं। ओके, क्वेश्चन तो बहुत सारे हैं मगर वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबा हो गया, इसलिए वीडियो को अभी यहाँ पे खत्म करना पड़ रहा है। वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि उन लोगों का भी कुछ हेल्प हो जाए और ऐसे ही अपडेट qatar के बारे में डेली पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। तो चलिए मिलते हैं ऐसे नेक्स्ट कोई इंफॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, स्टे सेफ।